तुनिशा की मम्मी का शीज़ान पर आरोप, उर्फी ने मांगे फैंस से पैसे। क्या दीपिका वाकई में है प्रेग्नेंट? इस हफ्ते टेलीविजन की दुनिया में काफी कुछ हुआ, तो चलिए एक एक करके बताते हैं आपको इस हफ्ते की टॉप टेन न्यूज हमारे सेगमेंट Tellywrap में। तुनिशा की मॉम ने शीज़ान और उनके परिवार पर कई आरोप लगाए और ये तक कहा कि शीज़ान की फैमिली तुनिशा का धर्म परिवर्तन करना चाहती थी। वेल अब तुनिशा मामले पर पायल रोहतगी ने रिएक्ट किया है। सुनिए पायल ने क्या कहा।
इतना कहना चाहती हूँ कि she was twenty year old. अगर दो हज़ार अठारह में वो कोई इंटरव्यू दे रही है जहाँ पर वो कह रही है कि she is fighting depression and she is not mentally that strong, तो उससे उसकी फैमिली के जो बड़े लोग हैं, बुजुर्ग लोग हैं, they have to take extra care. She was the earning member of the family, तो एक प्रेशर होता है कि आप you know अपना काम कंटिन्यूसली करते जाओ, मगर बहुत इम्पोर्टेंट है कि बड़े लोग ध्यान दें अपने बच्चों के ऊपर कि वो कैसे कोप अप कर रहे हैं वर्क स्ट्रेस के साथ।
तुनिशा की मम्मी ने बताया कि शीज़ान ने रिलेशनशिप में रहने के दौरान तुनिशा को थप्पड़ भी मारा था। वहीं जब फलक को इस मामले पर पूछा गया तो उन्होंने कहा कि वो जल्द ही तुनिशा की मम्मी के इल्जामों का जवाब देंगी। एक्ट्रेस अदा खान ने भी तुनिशा मामले पर अपनी राय रखी। सुनिए जवाब।
आजकल सबको लगता है it's the end of the world, मतलब ख़त्म हो गई दुनिया, but I would just like to say कि अगर ये थॉट किसी के दिमाग में भी आता है, I would say कि सबसे पहले पेरेंट्स का सोचो, because I think भगवान ने हमें एक गिफ्ट दिया है पेरेंट्स, एंड I think उनका प्यार अनकंडीशनल होता है।
तुनिशा के निधन के बाद ऐसी खबरें फैलने लगी कि तुनिशा प्रेग्नेंट थी, इसलिए उन्होंने खुदकुशी की। वहीं अब उनकी मम्मी ने इस खबर को गलत बताया। सुनिए उन्होंने क्या कहा।
सोशल मीडिया पे तो ये भी बात उठी थी कि she is pregnant, अब वो जो कि नहीं थी। ऐसे तो बहुत कुछ होता है। उसके मामा ने किया, चंडीगढ़ में है मामा, वो चले गए हैं, उन्होंने रिचुअल्स किए हैं सब।
शिविन नारंग ने तुनिशा संग इंटरनेट वाला लव शो में काम किया था। वहीं तब से दोनों का बॉन्ड काफी स्ट्रांग था। अपने एक इंटरव्यू में शिविन ने बताया था कि तेईस और चौबीस दिसंबर को उनका तुनिशा संग मिलने का प्लान था, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया। तुनिशा को आखिरी अलविदा कहने शीज़ान की बहन फलक और शफक भी अंतिम संस्कार में पहुंची, जहां फलक का रो रो कर बुरा हाल था। अंकित गुप्ता ने भी तुनिशा मामले पर अपनी राय रखी। सुनिए अंकित ने क्या कहा।
It is actually very, very shocking. Somebody who's just twenty and uh, committed suicide. You know, uh, मैं भी डिप्रेशन के दौर से निकला हूँ, तो मैं मैं कनेक्ट कर सकता हूँ, मैं समझ सकता हूँ। होता क्या है कि वो एक मोमेंट मोमेंट होता है। अगर वो मोमेंट पास हो जाए या उस मोमेंट में आप किसी से बात कर पाओ या आपको कोई उस मोमेंट में समझा पाए, वो एक मोमेंट निकल जाए ना, तो फिर आप इतना बड़ा डिसीजन लाइफ का नहीं लोगे।
देवोलीना शादी के बाद से लगातार ट्रोल हो रही हैं। वहीं कुछ सोशल मीडिया यूजर्स ने तो ये तक कह दिया कि देवो प्रेग्नेंट थी, इसलिए उन्होंने घाई घाई में शादी कर ली, जिसके जवाब में देवोलीना ने कहा कि उन्हें ऐसी खबरें पढ़ काफी गुस्सा आता है। उर्फी जावेद हाल ही में एक रेस्टोरेंट के बाहर स्पॉट हुई थी, जहां उन्होंने एक फैन से पैसे मांग लिए। देखिए वीडियो।
अरे मैं पैसे लेती हूँ, वो उनका फ्री में है, वो उनके फॉलोअर्स बहुत है ना। हैप्पी न्यू ईयर किसको बोलना है? अरे तो आपको तो बोल दी happy new year Faisal.
Dipika Kakkar social media से काफी दिनों से गायब है। वहीं उनकी प्रेगनेंसी की खबर की चर्चा काफी दिनों से चल रही है। दीपिका ने सबा के बर्थडे से तस्वीरें शेयर की, जिस पर फैंस कमेंट कर उन्हें प्रेगनेंसी को लेकर सवाल करने लगे। क्या कहना है आपका इन टॉप टेन न्यूज को लेकर, बताइए हमें कमेंट सेक्शन में। And also do like, follow and subscribe to Telly Masala on Facebook, Instagram and YouTube.